Hello students, welcome to my YouTube channel Special Academy. आप सभी का हमारे इस चैनल पर स्वागत है। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि हम हिंदी साहित्य का अध्ययन कर रहे हैं और हिंदी साहित्य से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनकी चर्चा हम इन वीडियोस के माध्यम से कर रहे हैं। और स्टूडेंट्स, जो भी हिंदी साहित्य से संबंधित हमारे काल हैं, जैसे आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल, उससे संबंधित हमने वीडियोस बनाई हुई हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियोस चेक कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो स्टूडेंट्स, हमने जो है तो आधुनिक काल की डिस्कशन चली हुई है और हमने 25 प्रश्न यहाँ पर डिस्कस किए थे। आज हम 26 से स्टार्ट करेंगे। तो स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं हमारा आज का प्रश्न। तो हमारा आज का ये प्रश्न है, आधुनिक काल को नवीन काल किसने कहा है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है गुलाब राय, बी है डॉक्टर नगेंद्र, सी है हजारी प्रसाद द्विवेदी और डी है नंदकिशोर नवल। तो आधुनिक काल को नवीन काल की संज्ञा किसने दी? तो वो दी है गुलाब राय ने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतेंदु की अधिकांश कविताएं किस भाषा में है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है ब्रजभाषा, बी है खड़ी बोली, सी है मैथिली और डी है उर्दू। तो भारतेंदु जी की अधिकांश कविताएं किस भाषा में है? तो वो है ब्रजभाषा में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मयंक महिमा कविता के रचनाकार कौन है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए हमारे पास है भारतेंदु हरिश्चंद्र, बी है बद्री नारायण चौधरी प्रेमधन, सी है प्रताप नारायण मिश्र और डी है राम नरेश त्रिपाठी। तो मयंक महिमा कविता के जो रचनाकार हैं वो हैं बद्री नारायण चौधरी प्रेमधन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन करे जो नहीं कसरत करसत सुनी विपत्ति वाल विध्वनि की पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है भारतेंदु, बी है वृंदावन, सी है प्रताप नारायण मिश्र और डी है प्रेमघन। तो इस पंक्ति के जो रचयिता हैं वो हैं प्रताप नारायण मिश्र। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिय प्यारे तिहारे निहारे बिना अखियां दुखियां नहीं मानती हैं, समस्या पूर्ति करने वाले कौन हैं? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है भारतेंदु हरिश्चंद्र, बी है प्रताप नारायण मिश्र, सी है अंबिका दत्त व्यास और डी है वियोगी हरि। तो इस पंक्ति के जो रचयिता हैं वो कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजात शत्रु किस साहित्यकार को कहा गया है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है जयशंकर प्रसाद, बी है भारतेंदु, सी है जगमोहन और डी है प्रताप नारायण मिश्र। तो अजात शत्रु किस साहित्यकार को कहा गया है? तो वो कहा गया है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतेंदु ने किस उपनाम से उर्दू में कविताएँ लिखी हैं? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है दद्दा, बी है जकी, सी है सुकवि और डी है रसा। तो भारतेंदु ने किस उपनाम से उर्दू में कविताएँ लिखी हैं? तो ये लिखी है रसा उपनाम से। और स्टूडेंट्स, ये जो क्वेश्चन है ये बहुत बार पेपर में पूछा भी गया है, तो आप ज़रूर से ज़रूर इसे याद रखें। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए ज़माने की मुकरी किस रचना है, किसकी रचना है? तो नए ज़माने की मुकरी किसकी रचना है? हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है अमीर खुसरो, बी है भारतेंदु, सी है मिर्जा गालिब और डी है सुल्तानपुरी। तो नए ज़माने की मुकरी ये भारतेंदु जी की रचना है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रात समीरन कविता में किस छंद का प्रयोग किया गया है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है बंगला के प्यार छंद, बी है हरिगीतिका, सी है रोला और डी है कुंडलियाँ। तो प्रात समीरन कविता में किस छंद का प्रयोग किया गया है? तो हमारा जो ऑप्शन नंबर ए है बगला के प्यार छंद, इसका यहाँ पर प्रयोग किया गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतेंदु ने किस कविता में विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है फूलों का गुच्छा, बी है भक्ति सर्वस्व, सी है तदीय सर्वस्व और डी है प्रबोधनी। तो भारतेंदु ने किस कविता में विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया है? तो वो है प्रबोधनी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टूडेंट्स अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्णायन महाकाव्य की रचना किस भाषा में हुई है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है अवधी, बी है खड़ी बोली, सी है ब्रजभाषा और डी है मैथिली। तो कृष्णायन महाकाव्य की रचना किस भाषा में हुई है? तो हमारा जो ऑप्शन नंबर ए है वो है अवधी। अवधी भाषा में कृष्णायन महाकाव्य की रचना की गई है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कवि भारतेंदु मंडल का नहीं है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है प्रेमघन, बी है अंबिका दत्त व्यास, सी है सुमेर सिंह और डी है प्रताप सिंह। तो कौन सा कवि जो है तो भारतेंदु मंडल का नहीं है? तो वो है प्रताप सिंह। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतेंदु युग के कवियों ने किसे काव्य की आत्मा माना है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है रीति, बी है अलंकार, सी है रस और डी है ध्वनि। तो भारतेंदु के कवियों ने किसे काव्य की आत्मा माना है? तो वो माना है रस को। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतेंदु युग का साहित्य व्यापक स्तर पर गदर से प्रभावित है, किस आलोचक का कथन है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है नंद दुलारे वाजपेयी, बी है रामविलास शर्मा, सी है आचार्य शुक्ल और डी है रमेश चंद्र शाह। तो भारतेंदु युग का साहित्य व्यापक स्तर पर गद्र से प्रभावित है, ये किस आलोचक का कथन है? ये है रामविलास शर्मा जी का कथन।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतेंदु ने कितनी काव्य कृतियों की रचना की है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है सत्तर, बी है पचास, सी है चालीस और डी है दस। तो भारतेंदु ने कितनी काव्य कृतियों की रचना की है? तो वो की है सेवेंटी, सत्तर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरार्ध भक्तमाल किसकी रचना है? हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है नाभादास, बी है प्रियदास, सी है रत्नाकर और डी है भारतेंदु। तो उत्तरार्ध भक्तमाल की जो रचना है वो किसने की है? तो वो की है भारतेंदु जी ने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेरे तो साधन एक ही हैं, जगनंद लला वृषभानु दुलारी, पंक्ति के रचनाकार कौन है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है रत्नाकर, बी है रस, रसखान, सी है भारतेंदु और डी है हरिऔध। तो इस पंक्ति के जो रचनाकार हैं वो कौन है? तो वो हैं भारतेंदु जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुकवि उपाधि किस कवि को दी गई है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है अंबिका दत्त व्यास, बी है गिरिधर व्यास, सी है जगन्नाथ जगन्नाथ दास और डी है भगवान दीन। तो सुकवि की उपाधि जो है तो अंबिका दत्त व्यास जी को दी गई है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरोडी, स्यापा और गाली के रूप में कविताएं किसने किसने लिखा है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है प्रताप नारायण मिश्र, बी है प्रेमघन, सी है जगमोहन सिंह और डी है भारतेंदु। तो पैरोडी, स्यापा और गाली के रूप में कविताएं भारतेंदु जी ने लिखी हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खड़ी बोली का पद्य रचना किसकी है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है अयोध्या सिंह उपाध्याय, बी है भारतेंदु हरिश्चंद्र, सी है अयोध्या प्रसाद खत्री और डी है प्रताप नारायण मिश्र। तो खड़ी बोली का पद्य जो रचना है वो किसकी है? वो है अयोध्या प्रसाद खत्री जी की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत बारहमासा नामक प्रसिद्ध कविता किसकी है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है राधा कृष्ण दास, बी है भगवान दीन, सी है प्रताप नारायण मिश्र और डी है राधाचरण गोस्वामी। तो भारत बारहमासा नामक प्रसिद्ध कविता वो किसकी है? ये है राधा कृष्ण दास जी की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, साहित्यकारों एवं पत्रकारों ने हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि से कब सम्मानित किया? तो हमारा ऑप्शन नंबर ए है अठारह सौ पचासी, अठारह सौ पचहत्तर, अठारह सौ चौरासी और अठारह सौ अस्सी। तो भारतेंदु को उपाधि से कब सम्मानित किया गया? तो वो किया गया अठारह सौ अस्सी में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, समस्या पूर्ति किस युग की लोकप्रिय काव्य पद्धति थी? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है द्विवेदी युग, बी है भारतेंदु युग, सी है भारतेंदु पूर्व युग और डी है छायावाद युग। तो समस्या पूर्ति किस युग की लोकप्रिय काव्य पद्धति थी? वो थी भारतेंदु युग की।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतेंदु के साहित्यिक गुरु का नाम क्या है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है राजा लक्ष्मण सिंह, बी है केशव चंद्र सेन, सी है सी प्रसाद सितारे हिंद और डी है दयानंद सरस्वती। तो भारतेंदु के साहित्यिक गुरु का नाम क्या था? तो सी प्रसाद सितारे हिंद। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी की हिमायत शीर्षक कविता के द्वारा हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा किसने दिया था? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है प्रताप नारायण मिश्र, बी है भारतेंदु हरीशचंद्र, सी है अयोध्या प्रसाद खत्री और डी है श्रीधर पाठक। तो हमारा जो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है वो सही हो जाएगा, प्रताप नारायण मिश्र। हिंदी की हिमायत शीर्षक कविता द्वारा हिंदी हिंदू हिंदुस्तान का नारा प्रताप नारायण मिश्र द्वारा दिया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आनंद अरुणोदय कविता के रचनाकार कौन है? तो ऑप्शन नंबर ए है प्रताप नारायण मिश्र, बी है प्रेमघन, सी है राधाचरण गोस्वामी और डी है भारतेंदु। तो आनंद अरुणोदय कविता के रचयिता कौन है? वो है प्रेमघन जी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें भारतेंदु युग की विशेषता कौन नहीं है? हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है राष्ट्रीयता, बी है सामाजिक चेतना, सी है कल्पना की अधिकता और डी है समस्या पूर्ति। तो इनमें भारतेंदु युग की विशेषता कौन सी नहीं है? तो वो है कल्पना की अधिकता। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयिनी विजय वैजयंती कविता किस कवि की है? हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है भारतेंदु हरीशचंद्र, बी है बालकृष्ण भट्ट, सी है नरेश मेहता और डी है राकेश वत्स। तो विजयिनी विजय वैजयंती जो कविता है वो किस कवि की है? वो है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, धन्य भूमि भारत सब रत्ननी की उपजावनी काव्य पंक्ति के रचयिता कौन है? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है भारतेंदु, बी है अंबिका दत्त व्यास, सी है मैथिली शरण गुप्त और डी है बद्री नारायण चौधरी प्रेमधन। तो ये जो पंक्ति है वो किसकी है? बद्री नारायण चौधरी प्रेमधन जी की। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित चैत की चांदनी चाह भरी, चर्चा चालिबे की चलाइए ना, समस्या पूर्ति किस कवि की है? हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है भारतेंदु हरिश्चंद्र, बी है प्रेमघन, सी है अंबिका दत्त व्यास और डी है जगमोहन सिंह। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी प्रेमघन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पपीहा जब पूछी है पीव कहाँ, समस्या पूर्ति किस कवि ने की, की थी? हमारा ऑप्शन नंबर ए है प्रताप नारायण मिश्र, बी है अंबिका दत्त व्यास, सी है गोविंद गिल्ला भाई और डी है दुर्गादत्त व्यास। पपीहा जब पूछी है पीव कहाँ, समस्या पूर्ति किस कवि ने की है? तो वो की है प्रताप नारायण मिश्र जी ने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकांतवासी योगी किस कृति का अनुवाद है? हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है डेजर्ट विलेज, बी है हर्मिट, सी है लाइफ ऑफ एशिया और डी है लिरिकल बैलेड्स। तो हमारे पास जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही हो जाएगा, हर्मिट। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत यात्रा का विस्तृत और ब्यौरेवार वर्णन युवराज की यात्रा शीर्षक से किसने किया? तो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए है सत्यदेव परिव्राजक, बी है मौलवी महेश प्रसाद, सी है चंडी प्रसाद सिंह और डी है भगवान दीन दुबे। तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा, Chandi Prasad Singh. Prince of Wales Bharat की यात्रा का विस्तृत और ब्यौरेवार वर्णन युवराज की यात्रा शीर्षक से चंडी प्रसाद सिंह ने ये जो वर्णन किया है। तो स्टूडेंट्स, आज की हमारी इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.